Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लेना।
दोस्तों, कुछ दिनों पहले हमने Google Play Store की एक वीडियो बनाई थी और उस वीडियो में हमने Google Play Store के ही कुछ फीचर्स बताए थे। आज की इस वीडियो में भी Google Play Store की कुछ चीज़ें आप लोगों को बताएंगे जो कि आप लोगों को जाननी ज़रूरी है। जैसे कि अनयूज्ड ऐप आपके आर्काइव हो जाए, कोई भी इन ऐप परचेसेस या परचेज आप करते हो, है ना, किसी भी एप्लीकेशन से पर, को परचेस करते हो तो आपको जो है बायोमेट्रिक से आप इजीली मतलब परचेस कर पाओ, हर बार आपको पासवर्ड डालना ना पड़े, है ना। ऐसी कई सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो अगर आप जानते हो पहले से ही वीडियो को स्किप कर सकते हो, नहीं जानते वीडियो को एंड तक ज़रूर देखो। तो हम लोग ओपन करेंगे Play Store को और देखेंगे कहाँ पर आपको ये सेटिंग सारी मिलेगी।
Play Store. Search Google Play. Show notification. Signed in as Tech Assistant.
इसमें चलेंगे हम लोग अपने अकाउंट में और आगे सेटिंग में जाएंगे,
Account and settings. Change profile. Manage. Play points. Manage app. Notification. Payments and sub. Play Protect. Library. Play Pass. Settings.
Setting में चलेंगे।
Play Store.
Setting में आने के बाद हम लोग अगेन जनरल में चलेंगे, यहाँ पर
Settings. General. Account preferences.
Click करेंगे इस पर।
Notification.
अब जनरल में जाके हम आगे आगे स्वाइप करेंगे।
Account and notification. Theme. System. Def- Google Play Instant. Use Google Play Store feedback. Controls. Automatically archive apps. Apps you use rarely will be archived when your storage runs low. Learn more.
सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग यहाँ पर यह है ऑटोमेटिक आर्काइव ऐप। अगर आपके फ़ोन में स्टोरेज जो है कम है तो आप जो है ये ऑटोमेटिक आर्काइव वाला फीचर जो है यूज़ कर सकते हो। यहाँ से होगा क्या, सुनिएगा।
Google. Automatically archive apps. Apps you use rarely will be archived when your storage runs low. Learn more.
ठीक है, जो आप ऐप रेयरली यूज़ कर रहे हो वो ऐप ऑटोमेटिकली आर्काइव हो जाएंगे, उससे आपका स्टोरेज बचेगा, है ना। यानी कि वो ऐप अपडेट नहीं होगी, है ना, और अपडेट नहीं होगी तो फिर वो मतलब कैसा होता है ना, कई बार ऑटो अपडेट ऑन होता है तो अपडेट होती रहती है तो उसका जो है डेटा बढ़ते रहता है, है ना। तो इसीलिए वो ऐप आर्काइव हो जाएगी तो उससे क्या होगा, वो अपडेट नहीं होगी। यहाँ से आप इसको ऑन कर सकते हो,
Off. Automatically archive apps.
ठीक है, आप इसको ऑन करके रख सकते हो तो ऑटोमेटिकली जो है आ, आपकी जो एप्लीकेशन है वो आर्काइव हो जाएगी। आगे एक और ऑप्शन है,
App install optimization. Send data to Google about which parts of an app you use, making apps faster to install, open, and run for everyone on Play. Learn more.
ठीक है। अब यहाँ पर जो है ये ऐप इंस्टॉल optimisation, इसको भी आप ऑन कर सकते हो। इससे जो कुछ ऐप का जो डेटा है वो गूगल की ओर जाएगा और वो आ, किस पार्ट को जो है आपको गूगल का यूज़ करना है, मतलब सारी चीज़ें आपको ये क्लियर करेगा। और इससे जो है आ, आपका जो ये बाय डिफ़ॉल्ट जो है ऑन होता है, है ना।
On. App install optimization.
आप इसको चाहिए तो ऑफ कर सकते हो, लेकिन इसको ऑन ही रखना है।
App install optimization. Send data to Google about which parts of an app you use, making apps faster to install, open, And run for everyone on Play. Learn more.
ठीक है, आपका जो एप्लीकेशन है जो है फास्टर इंस्टॉल होगा और आ, मतलब सभी के लिए जो है मतलब सारी चीज़ें जो है सबको आ, ये जो एप्लीकेशन है सबको जो है इस चीज़ से जो हेल्प होगी। तो आप इसको ऑन करके रख सकते हो, बाय डिफ़ॉल्ट ऑन होता है, आप चाहिए तो इसको ऑफ भी करके रख सकते हो। आगे देखेंगे हम लोग,
On app on app install. Network preferences. Data usage for downloads. Auto updates. Click to expand to network preferences settings section.
ठीक है, इसको हम एक्सपेंड करेंगे। आगे देखते हैं
App download preference over any network.
App download preference, तो आप जो है ओवर एनी नेटवर्क कर सकते हो। इसमें आपको वाईफाई का भी ऑप्शन मिल जाता है, देखिए
Auto update apps. Auto update apps over Wi-Fi. Auto play videos. Auto play videos. Purchase verification. Auto auto update apps. Auto update app.
इस पर क्लिक करेंगे हम लोग, यहाँ पर देखिए
Dialog. Over any net. Not selected.
over any network not selected, over WiFi only, don't auto update app not selected.
Over Wi-Fi only. Selected. Don't auto update apps. Not selected.
तो आप अपने अकॉर्डिंग ये ऑप्शन चेक करके रख सकते हो, है ना। अगर आप चाहते हो कि आपके एप्लीकेशन जब आप अपडेट करो तभी अपडेट हो, है ना, या फिर आप WiFi over WiFi only, तो ठीक है, हमने वाईफाई पे कर रखा है।
Don't up selected. Over Wi-Fi only.
अब वाईफाई पे क्यों कर रखा है, क्योंकि फिलहाल हमारे फ़ोन में स्टोरेज है। अगर आपके फ़ोन में स्टोरेज नहीं है, है ना, स्टोरेज नहीं है तो आपको ये ऑप्शन रखना है don't auto update app.
Select. Don't auto update apps.
अब जिन ऐप को आप अपडेट करना चाहोगे वही ऐप आपके अपडेट होंगे। तो ये ऑप्शन आपको तभी चेक करना है जब आपके फ़ोन में स्टोरेज नहीं है।
Play Store. Auto play videos. Auto play. Purchase verification. Click to expand to purchase verification settings section.
अभी आगे चले परचेज वेरिफिकेशन, ठीक है, इसको एक्सपैंड करेंगे।
Verification helps prevent unauthorized purchases, which is biometric verification. Use face or fingerprint instead of password.
ठीक है, आप बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन यहाँ से ऑन कर सकते हो, बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ होता है।
Off. Biometric verification.
ठीक है, आप इसको ऑन कर सकते हो, जब भी आप जो है परचेस करोगे तो ये बायोमेट्रिक लेगा आपका और आपका परचेस अप्रूव हो जाएगा। तो इसको ऑन कर लेना है। एक्चुअल में क्या हर बार ये पूछता है, लेकिन जब भी आप अगली बार फिर परचेस करने जाते हो फिर पासवर्ड पूछता है। ये ऑप्शन आप एक बार ऑन कर दोगे तो आपको ये बार बार नहीं पूछेगा।
Verification frequency. Set verification requirement.
यहाँ से आप वेरिफिकेशन फ्रीक्वेंसी जो है सेट कर सकते हो। देखिए
Dialog. Choose when verify. Choose when always.
ऑलवेज है, आप ऑलवेज सेट कर सकते हो।
Selected. Every 30 minutes.
Every thirty minutes
Not selected. Never.
never है, ठीक है, तीनों ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो।
Not selected.
तो ये कुछ काम के ऑप्शंस थे जो कि आपको जानने चाहिए, है ना। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, प्ले स्टोर से एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं, अनइंस्टॉल करते हैं, बस यही चीज़ें करते हैं। लेकिन ये काम की चीज़ें हैं जो कि आपको प्ले स्टोर को यूज़ करते हुए इन सब चीज़ों का यूज़ करते रहना चाहिए और इन सब चीज़ों को अपने अकॉर्डिंग ऑप्टिमाइज भी करना चाहिए, अपने अकॉर्डिंग इसको सेट भी करना चाहिए, ठीक है। तो आप जो है यहाँ पर जो परचेस वाला मेथड है उसको आप अपने अकॉर्डिंग सेट करिए, और जो हमने कहा डेटा वाला जो ऑटोमेटिक डाउनलोड अपडेट वाला वो भी आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप अपने अकॉर्डिंग जो है सेट करिए, यूज़ करिए। और आर्काइव वाला, जिन लोगों के पास स्टोरेज की समस्या होती है, जिन लोगों ने स्टोरेज के लेके रखा था, तो उन लोगों के लिए स्टोरेज वाला जो आर्काइव वाला फीचर है आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी, ज़रूर इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करूँगे। आप लोग चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना, Telegram WhatsApp group about page में है, आप लोग जाके जुड़ सकते हो। Tech assistant for blind dot com पर विजिट जरूर कर लेना, और हम मिलेंगे किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद। मैं था जीतू राज।
Stop.